नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9, मैं हूं संदीप ग्रोवर। ट्रेंडिंग स्टॉक्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और एसबीआई का स्टॉक देश का सबसे बड़ा बैंक है एसबीआई, वो स्टॉक आज ट्रेंड करता हुआ नजर आ रहा है और वजह है इसके आए नतीजे। पहले समझते हैं कि शेयर में कितनी हलचल देखने को मिली है, फिर आपको उसका कारण भी बताएंगे और क्या करना है इसके ऊपर भी फोकस करेंगे। पहले आप देखिए तो शेयर में आज हमने साढ़े पांच परसेंट तक की गिरावट बनती हुई देखी है। इंट्राडे में आप देखेंगे तो इस शेयर में आज हमने आठ सौ रुपये तक का जो निचला स्तर है वो भी बनता हुआ दिखा है। एग्जैक्टली आठ सौ रुपये का लो है जो कि इसने टच किया है, आठ सौ रुपये का लेवल तोड़ा नहीं है, लेकिन इस लेवल तक जरूर आज दिन के दौरान हमने इस शेयर को जाते हुए देखा है। दो महीने से लगातार आप देखेंगे तो स्टॉक गिरावट के दौर में ही है, बारह परसेंट के आसपास टूट चुका है, क्योंकि तीन जून को इसने अपना रिकॉर्ड हाई टच किया था नौ सौ बारह रुपये का, और वहां से करीब बारह परसेंट के आसपास की करेक्शन हो जाती है अगर आप आठ सौ रुपये तक का लो देखते हैं तो। लेकिन इस साल जो गिरावट हो चुकी है अभी दो महीने में, उसके बावजूद भी आप देखेंगे तो शेयर में इस साल की अगर आप रनअप की बात करेंगे तो करीब छब्बीस परसेंट के आसपास का आपको रनअप ही नजर आएगा। ये जो बारह परसेंट का हायर लेवल से फॉल हुआ है उसके बावजूद तो आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी रैली स्टॉक में देखने को मिली है और उसके बाद अब थोड़ा सा करेक्शन का फेस स्टॉक में आता हुआ दिख रहा है। अब नंबर्स की बात करते हैं। नंबर्स वैसे देखा जाए तो पहली तिमाही इस बैंक के लिए कमजोर मानी जाती है, तो उस लिहाज से देखा जाए नंबर्स भले ही बाजार अनुमान के मुताबिक आए हैं, लेकिन सीजनली वीक क्वार्टर रहता है, तो उस लिहाज से ज़्यादातर एनालिस्ट मान रहे हैं कि जिस तरह के नंबर्स आए हैं वो बाजार अनुमान से बेहतर माने जाने चाहिए। आप मुनाफा देखिए इनका एक परसेंट के आसपास बढ़कर सत्रह हज़ार पैंतीस करोड़ रुपए का नंबर इन्होंने इस बार पोस्ट किया है। और एन आई आई यानी कि जो शुद्ध ब्याज आय है उसमें भी हमने देखा है पौने छः परसेंट के आसपास की साल दर साल ग्रोथ हुई है। इकतालीस हज़ार एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए का जो नंबर है वो इस तिमाही में बैंक की ओर से पोस्ट किया गया है। अब इनके जो एसेट क्वालिटी है उसमें भी इंप्रूवमेंट हुआ है। ग्रॉस एनपीए सवा दो परसेंट के आसपास थे, वो घटकर two point two one percent पर आ गए और नेट एनपीए स्थिर है पॉइंट फाइव सेवन परसेंट थे, उसी लेवल पर ही इस तिमाही में भी बरकरार हैं पिछली तिमाही से अगर आप कंपेयर करें जो कि मार्च में खत्म हुई थी। एनआईएम्स पे जरूर प्रेशर देखने को मिला है, यानी कि जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन हैं, क्योंकि ज़्यादातर बैंकों के नतीजों में हम देख रहे हैं कि जो कॉस्ट है वो बढ़कर आ रही है, तो उस वजह से इनके जो मार्जिन है उसके ऊपर दबाव देखने को मिल रहा है। और हूबहू वैसा ही हमने एसबीआई के केस में भी देखा, थ्री पॉइंट फोर सेवन परसेंट का नंबर था वो घटकर थ्री पॉइंट थ्री फाइव परसेंट पर आ गया। ये तिमाही दर तिमाही हमने आपके सामने नंबर रखा है। और प्रोविजनिंग भी आप देखें जो पच्चीस सौ एक करोड़ थी पिछले साल की इसी तिमाही में, उसमें चालीस परसेंट का इजाफा हुआ है। ऑलमोस्ट तीन हज़ार चार सौ पचास करोड़ रुपए का जो नंबर है वो बैंक की ओर से पोस्ट किया गया है। यही कारण है कि आप देखिए जो चालीस परसेंट प्रोविजनिंग बढ़कर आई है, इनका जो मुनाफा है महज एक परसेंट के आसपास की यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिली है। और इनफैक्ट ये जो प्रोविजनिंग बढ़ी है उसके पीछे आप ये भी कारण समझ सकते हैं, इनके जो स्लिपेजेस हैं उसमें भी बढ़ोतरी देखने को मिली है। तिमाही दर तिमाही तो देखें ऑलमोस्ट डबल होते हुए देखे हैं, पॉइंट फोर थ्री परसेंट से बढ़कर पॉइंट एट फोर परसेंट के नंबर्स आते हुए दिखे हैं। हालांकि साल दर साल आप देखेंगे तो नंबर जरूर आपको नीचे आता हुआ दिखा, लेकिन नंबर्स में एक दिक्कत और है, लोन ग्रोथ जो है वो पंद्रह परसेंट आई है और डिपॉजिट ग्रोथ ऑलमोस्ट उससे हाफ आई है आठ पॉइंट दो परसेंट के आसपास की। यानी कि जिस तेजी से इनकी लोन ग्रोथ बढ़ रही है उस तेजी से जो डिपॉजिट्स हैं, जो पैसा आ रहा है बैंकों में, बैंक में, वो दरअसल नहीं देखने को मिल रहा। हालांकि एक अच्छी बात यह है कि बैंकिंग सेक्टर में जो एलडीआर यानी कि जो loan loan to deposit ratio है वो उन्यासी है, लेकिन इस बैंक का अगर आप एलडीआर देखेंगे, लोन टू डिपॉजिट रेशो, वो आपको 70 परसेंट के नीचे नजर आएगा। लेकिन बाजार ने थम्स डाउन दिया है इन नंबर्स को, क्योंकि बाजार का सेंटीमेंट वीक है, क्योंकि ओवरऑल बाजार खराब है। तो आज तो ज़्यादातर जो खराब चीज़ें हैं उसी के ऊपर बाजार का ज़्यादा फोकस है, जिस वजह से आज हमने साढ़े पाँच परसेंट के आसपास ही गिरावट देखी है। गिरावट की वजह आपको इस तरह से भी समझ आ जाएगी, जब उनकी जो ब्रोकर्स की रिपोर्ट आई है नतीजों के बाद, उससे भी शायद आपको आइडिया लग जाएगा कि क्यों दरअसल जो बैंक का शेयर है आज अच्छे नंबर्स के बावजूद भी गिरता हुआ दिखा है। ज़्यादातर ब्रोकर्स आप देखिए आपके सामने हैं, उन्होंने आउट परफॉर्म की रेटिंग या बाय या ओवरवेट के स्टैंड अपने मेंटेन किए हैं, क्योंकि नंबर्स ज़्यादातर ब्रोकर्स को पसंद आते हुए दिखे हैं। सबसे ज़्यादा टारगेट दिया है सीएलएसए ने, आउट परफॉर्म रेटिंग एक हज़ार पचहत्तर का टारगेट है। नोमुरा ने तो टारगेट अपना बढ़ाया भी है। एमके की बात करें 1025 का टारगेट है, जेपी मॉर्गन हज़ार रुपये का टारगेट दे रहे हैं। तो ये सारे वो ब्रोकर्स हैं जो कि हज़ार या उसके ऊपर के टारगेट दे रहे हैं। प्रभुदास लीलाधर ने भी 910 वाला टारगेट बढ़ाकर 960 कर दिया है। इन्वेस्टेक की भी बाय की रेटिंग है, आठ सौ अस्सी रुपये का टारगेट है। दिक्कत की बात है यूबीएस की रिपोर्ट में, जिसने अभी भी अपनी जो सेल कॉल है उसे मेंटेन किया है। सवा सात सौ रुपये का टारगेट प्राइस है, इसे बढ़ाया गया है, 680 से बढ़ाकर सवा सात सौ रुपये किया गया है। लेकिन शायद यही एक कारण है जिस वजह से हम देख रहे हैं कि बाजार में आज गिरावट देखने को मिली, क्योंकि जो कंसर्न्स हाईलाइट किए गए हैं यूबीएस की रिपोर्ट में इस तरह से हैं कि इनके जो एनआईएम्स हैं, जैसे हमने आपको बताया अभी कि गिरकर आए हैं, कम होते हुए दिखे हैं। इन्होंने अपना जो आरओए यानी कि रिटर्न ऑन एसेट एक परसेंट से ज़्यादा इस बार की तिमाही में दिखाया है, लेकिन वो कह रहे हैं कि जिस तरह से कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट बढ़ रहा है, लगातार इनके जो डिपॉजिट की जो कॉस्ट बढ़ रही है, उससे ये जो आर ओ ए एक परसेंट के ऊपर है वो बैंक को मेंटेन करने में दिक्कतें आती हुई नजर आ सकती हैं, जिस वजह से यूबीएस ने अभी भी सेल कॉल मेंटेन करी है, टारगेट ऊपर की ओर रिवाइज किया है। लेकिन आप जैसे देख भी रहे हैं आठ सौ रुपये के आसपास का आज का लो है, उससे भी करीब पचहत्तर परसेंट पचहत्तर रुपये नीचे सात सौ पच्चीस रुपये तक के जो टारगेट्स हैं वो स्टॉक में आते हुए नजर आ सकते हैं। यानी कि यूबीएस मानता है कि जो बारह परसेंट हायर लेवल से करेक्शन हो चुका है, उसके बाद पचहत्तर रुपये के आसपास का फॉल और स्टॉक में आता हुआ नजर आ सकता है। तो हमने एक्सपर्ट से बातचीत करी, फिर समझने की कोशिश करी कि आखिर आपको करना क्या है। अमरीश बलिगा जी मार्केट एक्सपर्ट हैं, उनका ये मानना है कि नंबर्स ना खास अच्छे थे ना खास बुरे थे, यानी कि more or less in line with expectation आप कह सकते हैं। और खरीदारी करने की जहां तक बात है तो उनका कहना है कि थोड़ा सा आपको इंतजार करना चाहिए, पाँच छः परसेंट और अगर ये स्टॉक गिर जाता है तो वहाँ पे अगर आप खरीदारी करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो आठ सौ रुपये से अगर आप पाँच या छः परसेंट की गिरावट देखेंगे तो वो आठ सौ चालीस, आठ सौ पचास रुपये के आसपास आता है, माफ़ कीजिए सात सौ चालीस रुपये के आसपास आता है। तो वहाँ पे अगर आप खरीदारी करें तो ज़्यादा बेटर है। वो शायद वही लेवल है जहाँ पे यूबीएस ने भी अपना टारगेट सेट किया है सवा सात सौ रुपये के आसपास का। तो 740 के आसपास अगर आप खरीदते हैं और दिसंबर अंत तक का समय लेके चलते हैं, नजरिया लेके चलते हैं, तो अमरीश बलिगा जी का मानना है कि 940, 950 तक के जो टारगेट्स हैं वो स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। तो आज भले ही बाजार कमजोर है, जिस वजह से हमने देखा है कि जो नेगेटिव्स हैं रिजल्ट्स पे, उस पर बाजार का ज़्यादा फोकस है, स्टॉक गिरता हुआ नजर आया है। थोड़ा सा और गिरता है तो लोअर लेवल्स पे खरीदारी करने के मौके बनते हैं अगर आपका मीडियम टर्म का नजरिया है। तो ये तो बात हुई एसबीआई के शेयर की, जो कि नतीजों के ऊपर आज रिएक्ट करता हुआ दिख रहा है और आज ट्रेंड भी करता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे ही ट्रेंडिंग स्टॉक्स पर Money9 का फोकस लगातार जारी है। नमस्कार।